टीम इंडिया वर्ल्ड कप की फाइनल तक पहुंची फाइनल हारे चर्चा का विशे बना और उसके बाद प्रिकेट में अगर कोई दूसरी ख़बर बनी तो वो थी हारदीक पांडिया का गुजरात टाइटन्स से मुंबई इंडियंस में जाना अब तस्वीर साफ है क्योंकि थोड़ी दिनों में आईपल भी शुरू होने वाला है उससे पहले टीम इडिया सौथ फरीका के दोरे पर भी जाएगी टी-20 सीरीज अभी सूरे कुमारी आदव कप्तानी कर रहे हैं टीम जीत भी रही है लेकिन चर्चा बहुत हुई हारदीक पांडया की हमारे साथ गुजरात टाइटन्स टीन के सी ई-ओ करनल अरविंदर सिंग मौझूद है जो हैं पंजाब के पंजाब की टेमी समभाली थी खिलाल गुजरात टाइटन्स को देख रहे हैं करनल साब वर्ल्ड कप की फाइनल की हार चर्चा का विशेवनी फाइनल तक बहुत अच्छा खेले हैं क्रिकेट सीजन एक तरह से है उसके बाद हारदीक पांडया का गुजरास से बॉमबे जाना ये मुझे लगता पूरी न्यूस चाहिरी जब तक वो ट्रेडिंग नहीं ह आपसे बाद करना जुरूरी होता है अर सीजन के पहले और बाद में वर्ल्ल कप में इंडिया की जीत होनी चाहिए थी इतने अच्छा खेलने के बावजूर्द फाइनल में जाके हमारे बद फिर भी तीम ने बौत अच्छा किया है ये खबर आपकी बिल्कुल सही है है हर्दिक में एक डिजायर अग्सपेस किया था वह वाफिटहना चाहते थे मंबइघ इंड़ उसम सब कुछ देखते हुए हमारी टीम का कल्चर जिस तरह से है हम किसी को इसे बांद के नहीं रखते नाई किसी को कभी बांद के रखने की कोशिश की है हम चाहते हमारे प्ल टीम को जादा पुरानी नहीं नहीं नवेली टीम, चैंपियन बनी, फाइनल हाफ फारे और हार्दिक पांडे की कप्तानी में और ऐसा बड़ा खिलाडी टीम का कप्तान जा रहा हो तो कहीं नगे पारवबर एक महौल होता है ना कि एक घर का कोई मेंबर दूसरी जगह शिफ् में और जिस तरह से आशी, श्विक्रम, अबाकी कोचिंग स्टाफ के साथ मिलके, कप्तान ने जिस तरह से टीम तयार की है, बनाई थी, जिस तरह का क्रिकेट वो खेले हैं, जिस तरह की मीलोशिप उन्होंने पूरी टीम को दी है, वो बिलकुल काबले तारीफ है, कोई शक अब बात कर रहे हैं, हमारे से पहले एक फैमली में और थे हो, जहां उनका करियर उनने शुरू किया था, तो हो सकता है, पुछ एमोशनल आइंगल हो, जिसके कारण वो चाहते थे पर इसके आगे कर क्रिकेट वो वहां केले, यस, अगर आप काओ पर गुजरा टाइटन इसका लॉस नहीं है, बिलकुल है, बट जिस तरह से हमने 2022 में टीम शुरू की थी, उस ताइम हार दिखने कभी कपता नहीं की थी, उस ताइम यो क्रिकेट भी नहीं खेल रहे थे, सर्जरी से वापस आ रहे थे, उस ताइम पे गुजरा टाइटन स् पूरी तयार होई है, हम दिखने के अंडर पहले ही सीजन में हमने किताब जीता, दूसरे सीजन में फाइनल्स में हम CSK से आ रहे हैं, तो परफॉरमेंस टीम की बहुत अची रही है, इसी तरह से हमारा पूरा बिलीफ है, हमारे पूरे मैनेजमेंट का, पूरे स्टाफ का, हमारे कोचिं स्टाफ क का बिलीफ ही है, हम अगले सीजन के लिए एक और नही अची टीम तियार करेंगे, निया कप्तान है, यंग कप्तान, फ्यूचर बहुत बराइट है उसका, उसके अंदर हम पूरी नही टीम, अबसलूटली है, जिस तरह से जीटी का ब्राइट हुआ है, उसी को आगे ले जा है ना, क्या संबंध जो होते हैं, रिलेशन के कड़वाट वाले महौल में हुआ, या कैसे तक दिन नहीं यार नहीं जाना चाहिए, हार्दिक साब की बात हुई होगे, क्यार सोच लो, टीम है ठीक है, वहाँ भी आपके एक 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 एमोशनल फीलिंग, आप शुरू जैसे मैंने पहले बोला, येस, उनसे बात जुरूर हुई, लेकिन अगर प्लेयर कोई जाना चाहते हैं, और उसकी उनके पास रीजनिंग ऐसी है, जो उनको ठीक लगती है, मेरको नहीं लगता है, ये मोमेंट्स होती हैं टीम में, पहली बार नहीं हुआ है, कोई एक टीम स और आगे चलके हो सकता है, नेक्स्ट येर हम जीटी और चुमन के अंडर और ये टीम और अच्छा परफॉर्म करें, फार्दिक ने सिधा ये का कि मुझे जाना है, तो एक होता है कि हल्दी एटमस्फेर में बात हुई होगे, ठीक, आपने उसकी डिसिजन के रिस्पेक्ट प्लेयर को मालूम होता है, अपने लिए अपने त husband vet के होता है, कहां उसने, काफी साल उसम, अच्छा प्र्परॉर्म किया है, अब हमारे लिए दो साल, अच्छा पेफॉर्म किया है, आब उसका डिजायर था जाय कोछा है ँछ करना चाहते हैं वापिस झा ये जास मुच ज तो इसमें कोई कड़वाट की तो कोई बात रही नहीं है बिलकुल बिलकुल उनसे बात होती है उनके साथ रिलेशन हरेक के हमारे प्लेयर्स का आपने देखा ही है तभी जी टी अच्छा ही इसलिए करते थे पर कॉसमारा महौल उस तरह का है जहां प्लेयर्स खुल के अपनी प्लेयर्स कर सकते हैं और बोल सकते हैं और उसका करकेट भी आप देखते हो जिस ब्रांड कर क्रिक्ट कहलते हैं वह मैं आपको बता सकता हूं पर वह पंटिनू रहेगा शुमंगिल एक उभरता हुआ सितारा एंडिया का भारतिया टीम का कप्तानी का एक जो रिस्पॉंसि आपको बता सकता हूं पर गुजरा टाइटन्स में जो भी करते हैं चाहे वह ओन फिल्ड है हम शॉट टर्म मेजर्स कभी नहीं करते हैं हमारा हमेशा स्वोच रहती है परी मेडियम से लॉंग टर्म में इस चीज का क्या अधर पढ़ने पाला है फ्रैंचाइज के ऊपर यह सब्सक्राइब करते हैं तो हम यह नहीं देखा भी अगले साल क्या करना है सिरफ आने वाले सीजन में क्या करना है हमने लॉंग टर्म परस्पेक्टिव से सोचा और उसको धान में रखते हुए हम पूरे फ्रैंचाइज को और इस्पेशली जो कोचिंग स्टाफ है अशीश और बाकी उनका स्टाफ है उनको लगा शुबमन इस राइट राइट टाइम राइट प्लेस राइट टीम यह बहुत ज़रूरी है जो सपोर्ट स्ट्चर उसके अरूंड होगा तो हमारी टीम में जैसे केन विलिमसन है राशित खान है एक्सपिरियंस प्लेयर्स है आशीश करते हैं पिछले देट दो साल से वह जीटी के लिए और आगे चलके और बैठ करें गया था जब टीम का क्या था टीम आपने करना ही है शुमन को बैठ ही बात होती है अबिशली में किसी पर थोपा नहीं जाता हूँ कोई डिसिजिन अबिशली उससे बात हुई है कोच्छिंग स्टाफ में उससे बात की है और सबने उनसे बात की है और इस वह अपी उनके लिए एक अची अपरचुनिटी है तो शोकेस नेक्स लेवल अफ लीडर्शिप दे हमारी टीम जो नई टीम बिलकुल जैसे त्यार हुई है तो सबने मिल जुल के इसी वही मैं वापस वसी बात पर आ रहा हूं मैं वाल पर बात पर आ रहा हूं कैसे हमारी टीम चलाई जाती है उसको देखते हुए शुमन पिछले दो साल से ही उस लीडर्शिप ग्रूप का आप मान सकते हो इस बात को भी ग्रूमिंग हो रही है और आप उसको अलग लेवल पे लेकर जाना है और में सौर वह डिलिवर करें शुमन का क्या कहना था जब यह इतनी रिस्पोंसिबिल्टी में ने शुमन वाज है इस है और यह इस धरशाता है किसी भी प्लेयर का उसको तो पहले यह नहीं उसको लगा पही उसको लगा पही नो सदनी मेरे उपर ज्यादा रिस्पॉंसिबिलिटी इस रेड़ी और रेरिंग तो गो जैसे बोलते है करेंगे डिलेवाइब आपका एक्स्विरेंस लंबर आइपियल में चाहिए किंग्स लवन की बात हो या दूसरी एक नब्स का पता है आई पेल एक डिफरेंट सेनेरियो क्रिकेट का एक देश के लिए खेलना डिफरेंट सेनेरियो है अब एक होता नहीं होता है अपने शुमन को का कि वह ग्रूमिंग पार जब चल रहा था वह रहा है कि एक बहुत बड़ अच्छा बैट्समें का और किस तरह से कप्तानी होती है देखो फिर में वही बात दो रहा हूंगा गुजराद टाइटिन्स में कोई इंपल्सिव डिसीजन नहीं लिया जाता है जो भी डिसीजन दिया जाते हैं और सोच समझ के लंबे परस्पेक्टिव से लिया जाते हैं और इनी सब चीज़ों क में जिस तरह से वह परफॉर्म कर रहा है वह देखिया है वह उसका एक क्रिक्टिटिंग स्किल की बात कर रहे हैं बट एज़ परसन एज़ इंडिविजल एज़ अ लीडर हमने उसको ग्लोज ली देखा है गुज़ा टाइटिल में पिसले दो साल में वह वह इन्वारा है तो यह नहीं है पर सिर्फ वह अच्छा बैट्समन ने इसलिए उसको कप्तान बना दिया है गया है मारे कोचिंग स्टाफ ने सोच समझ कि यह देखा है उसमें वह लीडरिशिप कॉलिटीज है वह स्किल सेट है इसको देखते ही हुए उसको कैटन मनाय हुए इसके बात नाम ले रहा हूं पर होता है मोगमी शमी को भी किसी टीम ने कोशिश किया है यह हमारे कि इसी पी फ्रैंचाइज को हग बनता है परे वह अपनी टीम को और मजबूत करने के लिए इक्म टुम्यक्ट मुह मूंच इम करने केलिए और म्ज c a जो गलत बात यह है कि जब कुछ फ्रेंचाइज जो है वो डारेक्टी प्लेयर को अप्रोच करें एक प्रोसीजर बनाया हुआ है पिस तरह से ट्रेड होता है किस तरह से यह बना एक तव और नियुक अप्रेंचाइज लुका के पास करते हैं थो के जो चाहिए के बात करती है पर फिर्घ Nagra को पreseल्चाइज जाना झांक वियुक्ता क्या राएंट वण नेकराइफ्ट यह बनां चाह यह वार्पीकी एक 550 के जाना गांकी जाना हुआ एपकी नोलज में एक बा कि नॉलिज में बाद में आई बात, ओविएसली हमारे सिस्टम जो हमारे सिस्टम जन प्रोसेसे हैं तो बात बात ऑफकोर्स यह बात छुप तो सकती नहीं है इवेंचुली फ्रेंचाइज इवेंचुली डिसाइड करेगी और ठेड होना है नहीं होना है प्रोसेस जैसे में बतारहा हूं परarry वोग ब्रसेस वाज वैसाइडने सैट्ब किया हुआ है तो बात तो पुल नहीं थी तो बात टो एवसे बात तो पुल नहीं थी तो 1 plus 1 plus 1 year का contract होता है इन 3 साल में फ्रेंचाइज के पास राइट है वह एक्स्टेंड करें हो अगले साल के लिए उससे अगले साल के लिए तीन साल पुरे रखें एक साल के लिए रखें या दो साल के लिए रखें तीन साल के लिए किसी प्लेर को दूसरी टीम्स अप्रोच कर सकती हैं फ्रेंचाइज को ट्रेंड के लिए यह है रूल के अंदर है बट उसका प्रोसेस जो है बिना नहीं हो सकता है अगर किसी को आप अप्रोच भी करो एवेंचुली प्रोसेस को वही है पिसे अच्छा है पर आप करो पर यह सकता है नहीं हो भी पुच्छह पतर है कि इसी कि साध्तिक पीछए बात करना और पूसेच करना पी यह से ट्रेड हो जाओ तो पॉसिबल ही नहीं है मैशसे भी पॉसिबल Nig सब को जैसे मैंने बोला पर अच्छे प्लेस अभी को चाहिए होते हैं, अपनी टीम को और मजबूत करना चाहते हैं, सभी टीम से मजबूत करना चाहते हैं, बड़ कहना यह है, अगर रूल्स के और रेगलेशन के साफ से चले तो जाड़ा थीक रहता है लास्ट के दो सवाल लेता हूँ, अभी सीजन आने वाला है, नया कफ्तान है आपका शुमन गिल, जो भारतिया टीम का उबरताओ सितारा है, मौमे शम ही आपकी टीम में हैं, जिन्होंने वर्ड कप में बाकमाल परफॉर्मेंस दी है, आउक्षन अलरड़ी दुबई में होने सबसे अची बात तो यह है, इस आउक्षन में सबसे जादा परस हमारे पास है, और हमारी कोशिज तो यह है, हमारी अपनी टीम को और मजबूत करें, जो भी हमें लगता है, जहां जहां और प्लेयर्स की जूरत है, और स्किल सेट्स की जूरत है, वो हमारे कोचिंग इस बारे मैं बता सकता हूं, हमारे मारे स्काउट्स, हमारे कोचिस और जो मिन्टर है, जो डार्ट्र क्रिकेट है, यह बहुत मेहनत करते हैं, और बैक अंड पर सारी बात तो नहीं शैर करूँगा, आपके बार बारभ हमारा बहुत इन चीज़ों के बारे में उन्ही और ए के लिए बिड़ किया हूँ हम लेकर आए that shows clarity of thought अब जरूरी नहीं है हर बार ऐसे ही हो बड लेकिन जो planning हमारी रहती है और जिस तरह से हमारी strategy रहती है वे हम क्या चाहते है हमारी जो अने वाली auction उससे हमें को क्या टीम के लिए किस तरह के player लेने है किसको लेना है वो तो मैं आपको नहीं बता हूँगा इस्टेज पर इसमें बहुत काम होता है और 100% clarity of thought के साब कुज्रा टाइटन दुबारा इस option में जाएगी लास वाल अशीश नहरा आपके coach है और अश आपके coach है तो एक deadly combination आपकी टीम का लगता है और एक कहिने की responsibility तो हो रहा है कि हाँ यह इस टीम का इतिहास है कि चैंपियन है डिफैंडिंग चैंपियन है तो वो रहता पुरी टीम के अंदर के नहीं है उसी level पर ही रहना है नहीं नहीं यह कुछ तीमों की नहीं कुछ खास है थोड़ी सी बैडलाग होगी हमारे साथ बारिश की नहीं को चांसे थे पर हम भी जीट जाते हैं यही आगे चलेगा और मैं आपको अशीश और बागी coaching staff की में बात और यह मैं इसके नहीं बोल रहा हूं कि मैं गुजरा टाइटेंस संबालता हूं मैं आपको बताओं जि देखा तूधी एक्स्टेंट पर ही बहुत भारी हमारे पास complaints आती है दूसरी जगह से पर हमारी टीम ग्राउंड खाली नहीं करती है जल्दी पहुंच जाती है जो मारे को timings होते हैं तो ठीक है वो सभालना पड़ता है बट यह सब आशीश नहरा के अंडर होता है और जित इस देख लो IPL की कभी नहीं होता भी 25-25 आपको एक भी मैच खेलेने हैं मतलग कोई कुछ प्लेयर होंगे पर कोई भी मैच नहीं खेले हो चाहए एक खेले हैं कुछ और 15-16 प्लेयर है तो ऐसे होते हैं depending on conditions जो जिसमें से आपके टॉप प्लेइंग 11 बनते हैं नॉमली और प्लेयर के आने के बाद एक अधा प्लेयर उसमें और जोड़ दीजी अचीश नहरह और उसका स्थाफ जो दूब प्लेयर हैं जो जो जिनको चांसे कम हैं खेलने के लिए उनके ओपर ज्यादा टाइम लगाते हैं वह इंशूर करते हैं पर उनको कभी ना ये लगे पर मेरे जब बड़ी बात है किसी भी टीम के लिए जितना टाइम यह हमारा कोचंच स्थाफ एंग प्लेइर इंग प्लेइर्स पर लगाता है यंग प्लेयर पे अब अपकमिंग प्लेइर्स पे जो अभी पॉसिबली प्लेंग इलेमन में नहीं आसकते हैं लेकिन पूरा सीजन अपरे में आपने लिए एक नेट बोलर बना एक फ्राइंचाइस के साथ पूरा सीजन हमारे साथ नेगाएं पूरा साल हमारे साथ टच में रहे, कोचिंग स्टाफ ने उनको पूरा नजरिया रखा उनके ऊपर और आप्ष्ण में लिया और अपकी उनकी पूर्फोर्मेंस देखो प इसी तरह से आप प्लेयर्स देखो पही पहले साल में किसने में में मुक्या दिया था कौन कहता था कोई भी कुछ जो क्रिकेट पंडिट से सबी बोलते थे कोई चांस नहीं इस तीम का इसलिए हम तीम क्यार करते हैं हमारे लिए नेम्स इतने ज्यादा इंपॉर्टन नहीं हमारे लिए प्लेयर अपने से बढ़ चड़ के अपना देना चाहता है परफॉर्मेंस ग्राउन पर उसके लिए फक्र की बात है पर मैं इस तीम के लिए खेल रहा हूं उस तरह का मौल हम बनाके रखते हैं और आगे भी कोशिच रहेगी इसी तरह से रहे और इसमें सबसे बड़ा हाथ अजिज में रहता है बहुत बहुत शुक्र है करनल साब और विश वल्दा बेस्ट आपके अगले सीजन के लिए थैंक यू थैंक यू मिश वही थे करनल और विंदर सी यो गुज्रा टाइटन्स और शुबमन गिल नया कप्तान एक ने कप्तान के साथ इस सीजन में उतरेगी अभी आईपिल में अधिन के लिए जाएगी हार्दिक पांडे के बार में बताया और ये भी बताया कि एक टीम ने अप्रोच किया मुहमद शमी को ट्रेडिंग करने के लिए ट्रेड करने के लिए लेकिन हो नहीं पाया तो कई चीज़ें होती है क्रिकेट का ये कारवा ऐसे ही है लेकिन अच्छा करें विडियो जनली सनम के साथ वमेश और नेउस इटिन चंडिकपाद